बट यहां पर दो कंडिशन है, कंडिशन क्या है, आप नए यूजर नेम को जब रखोगे, वापस अगर आप चाहते हो कि पुराना यूजर नेम में ले लू तो यह पॉसिबल होगा 14 दिनों के बाद, तो देख सकते हो कि यहां पर सक्सेस्फुली जो है मैंने अपना यूज यूजर नेम चेंज कर लिया है, इसी प्रोसेस को फॉलो करके आप भी जो है अपनी यूजर नेम को चेंज कर सकते हो, हाई फ्रेंड, स्वागत करता हूं आपका फिर से एक ब्रांड न्य वीडियो में, बिसिकली आज कि इस वीडियो के अंदर आप जानने वाले हैं, हाव यूजर नेम का यूज हम इंस्टाग्राम में किसी अकाउंट को डूलने के लिए करते हैं, अगर आपका यूजर नेम बहुत ही लंबा है, या फिर उसमें बहुत ही ज्यादा नंबर्स बगर यूज किया हुआ है, जिसी याद रखना बहुत ही मुश्किल है, तो ऐसे में आपको अपने यूजर नेम को चेंज कर लेना चाहिए, कैसे करोगे, तो चलो मेरे साथ इस वीडियो को एंड तक देखते हैं, और समझते इस पूरे प्रोसेस को step by step, तो सबसे पहले जो है, आप अपने इंस्टाग्राम पे आ जाओ, और यहां पी जो आपको प्रोफाइल का इकन दिख रहा है, सिंपलिस इस पर क्लिक करो, और यहां पर उपर मैं देख सकते हो कि यह जो है, यही है यूजर नेम, ठीक है, अभी मैं इस यूजर नेम को आपको चेंज करके दिखाऊंगा, कैसे, तो यहां पर दोको नीचे एक option आपको दिख रहा है, एडिट प्रो होगे, वो make sure किसी और ने ना लिया हो, ठीक है, दूसरा condition यह है कि अभी जो current आपका यूजर नेम है, और आप ने यूजर नेम को जब रखोगे, वापस से अगर आप चाहते हो कि पुराना यूजर नेम में ले लूँ, यह possible होगा 14 दिनों के बाद, आप तुरंत चाहोगे चेंज करके, मैं तुरंत चेंज कर लूँ पुराना, तो आप ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है, तो अब यहाँ पर मैंने अपना नाम चेंज कर दिया है, और यहाँ पर देख सकते हो कि उपर में blue का tick है, simply इस पर click करो, और यहाँ पर आपका यूजर नेम जो है, सेट हो जाएग चेंज कर लिया है, इसी process को follow करके, आप भी जो है, अपने यूजर नेम को चेंज कर सकते हो, और इंट्रेस्टिंग यूजर नेम बना सकते हो, तो उमीद करता हूँ कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों के शायर करना भूलना मत और अगर इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है सजेशन या फिर कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करना भूलना मत 100% आपके ट्राइ करूँगा आपके कमेंट कर रिप्लाइ करने का और अगर आपका जैन्मिन सवाल हुआ